नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूं punjab alkalies and chemical के बारे में। देखिए ये केमिकल के स्टॉक में ये मतलब केमिकल के सेगमेंट में ये कंपनी काम करती है। इस स्टॉक का वन मंथ का रिटर्न तैंतीस परसेंट है। अगर हम वन ईयर की बात करें तो लगभग चार सौ अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न दिया है। इस कंपनी का अगर हम बावन बिग लो की बात कर लें तो पचास रुपये का बावन बिग लो है। अगर बावन बिग हाई की अगर हम बात करें तो लगभग तीन सौ चौबीस रुपये के आसपास बावन बिग हाई है। मार्केट कैपिटलाइजेशन लगभग एक हज़ार चार सौ तिहत्तर करोड़ का है और अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो लगभग twenty one point three के शेयर होल्डर्स हैं। अब इसमें इवेंट क्या आया है, आप यहाँ पे अपकमिंग इवेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं। Stock split हो रहा है, इसकी जो फेस वैल्यू है वो फेस वैल्यू चेंज हो रही है। दस रुपये की फेस वैल्यू दो रुपये हो रही है। मतलब अगर आपके पास एक शेयर होंगे तो एक शेयर के बदले आपको पाँच शेयर मिलेंगे। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। और इस स्टॉक, इस कंपनी का जो एक्स डेट है, मतलब स्प्लिट होने का जो एक्स डेट है वो लगभग सत्ताईस तारीख को है, सत्ताईस जनवरी। सत्ताईस जनवरी से पहले ये आपके स्टॉक आपके अकाउंट में, Demat Account में होने चाहिए, तभी ये स्प्लिट होंगे। ठीक है, और अगर हम इस कंपनी के अभी बात कर लें तो ये लगभग तीन सौ तीन रुपये पर ट्रेड कर रही है। तो जब ये स्प्लिट होगा तो आपको ये और भी एक अच्छे लेवल पे मिल जाएगा। चलिए हम इस स्टॉक की थोड़ा सा देखिए, हम यहाँ पे गूगल पे आए हैं। अगर आपने यहाँ पे फॉलो नहीं किया होगा तो आप ज़रूर फॉलो कर लें। फॉलो करने से होता क्या है कि अगर आप फॉलो कर लेंगे तो मार्केट जैसे ही बंद होती है तो सारी जितने आप किए फॉलो किए रहेंगे वो सारी अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आपको रिटर्न मिलेगा, यहाँ पे समय, ठीक है, आप देखते जाइए। वन डे में यहाँ पे लगभग माइनस चार परसेंट का रिटर्न है फाइव डे में। और अगर हम यहाँ पे वन मंथ की बात करें तो केवल एक महीने में यहाँ पर लगभग उनतीस परसेंट का रिटर्न है पास्ट मंथ। अगर हम सिक्स मंथ की बात करें तो लगभग छः महीने में दो सौ तिरासी सॉरी दो सौ इकतीस परसेंट का रिटर्न आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पे वन ईयर की बात करें तो लगभग वन ईयर में चार सौ साठ परसेंट का रिटर्न आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर हम यहाँ पे फाइव ईयर की बात करें, फाइव ईयर में लगभग अट्ठारह सौ इकतीस परसेंट का रिटर्न है। आप देखिए यहाँ पे फाइव ईयर में कंटिन्यू एक बहुत ही अच्छा रिटर्न दिया है। एक्चुअली क्या कि मैक्सिमम रिटर्न इस मैक्सिमम रिटर्न पे इतना ज़्यादा मतलब रिटर्न दिया नहीं है कंपनी। आप इस कंपनी में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको इन्वेस्ट करने से पहले आपको पूरी जानकारी ले लेनी चाहिए इस स्टॉक को। चलिए मैं कुछ बेसिक जानकारी आपको दे देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस स्टॉक की जो आरओई है वो लगभग 9.41% है। ईपीएस ज़्यादा कुछ खास नहीं है। और यहाँ पे अगर हम प्रमोटर की होल्डिंग देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग जितनी है लगभग उतनी ही उतनी यहाँ पे गिरवी रखी हुई है। और यहाँ पे कैश फ्लो इनके पास लगभग 29 करोड़ है। डेब्ट फ्री ही समझ लीजिए ये स्टॉक है, क्योंकि यहाँ पे लगभग 20 करोड़ का डेब्ट है तो 29 कैश फ्लो है तो ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे आप अर्निंग अगर रिजल्ट देखें, देखिए ये कि ये छोटी कंपनी है। अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस पे देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 2010 में 22 करोड़ माइनस 22 करोड़, 2011 में माइनस 24 करोड़, 2012 में 4 करोड़ प्रॉफिट, 2013 में 3 करोड़, 2014 में भी माइनस। देखिए ये लगभग माइनस ही देखने को आपको मिल रही है। यहाँ के 2019 में इस स्टॉक में बहुत ही भारी जंप देखने को मिला था। अगर हम यहाँ पे 2020 की बात कर ले तो 9 करोड़, फिर 2000 अगर हम यहाँ पे 21 की बात कर ले तो 8 करोड़ के प्रॉफिट में है। तो मतलब अभी तो फ़िलहाल यहाँ से 2019 से इस कंपनी में एक अच्छी पोजीशन और एक अच्छा मतलब रनअप चल रहा है, जो कि कंपनी एक अभी तक एक अच्छी नेट प्रॉफिट दे रही है। और यहाँ पे अगर हम एसेट्स की बात करें तो एसेट्स भी बढ़ रहे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, एसेट्स भी ठीक ठाक है। और अगर हम यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो देखिए शेयर होल्डिंग जो पैटर्न है वो लगभग पब्लिक के पास और प्रमोटर के पास और डीआईज के पास आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्च 2019 में लगभग 33.49% की होल्डिंग थी। और यहाँ पे पब्लिक के पास लगभग 66.42% की होल्डिंग थी। और यहाँ पे दिसंबर 2021 में यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग घटी है और यहाँ पे डीआईज की भी होल्डिंग घटी है और जो पब्लिक है उनकी होल्डिंग यहाँ पे बढ़ी है। तो देखिए आप सोच समझ के इन्वेस्ट करिएगा इस कंपनी में। प्रॉफिट तो बढ़ रहे हैं लेकिन मेरे को लगता नहीं है कि इस कंपनी में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आप शॉर्ट टर्म को में आ, आपको अगर एक अच्छी पोजीशन में मिले तो आप इस कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से मैं इस कंपनी को रिकमेंड नहीं कर सकता हूँ। Okay, thank you friend.